अस्सलाम वालेकुम dear viewers, welcome back to my channel B S software engineering academy. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी के एडमिशन्स कब ओपन हुए थे, कब तक ओपन है और आप किस तरह से ऑनलाइन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं वर्चुअल यूनिवर्सिटी में, और इसका पढ़ाने का तरीक़ाकार क्या है, पासिंग क्राइटेरिया क्या है, वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपकी इस वीडियो में क्लियर होंगी। ठीक है, तो सबसे पहले आपने जाना है गूगल ब्राउज़र में और यहाँ पे आपने लिखना है जी वी यू ऑनलाइन एडमिशन्स। ठीक है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक फ़र्स्ट लिंक ओपन होगा, study online advance your career, ये आपने स्किप कर देना है। Virtual university of Pakistan online admission springs, ठीक है, तो आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा जिसको आपने फिल करना है, और इसकी लास्ट डेट जो है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। यहाँ पे आप इस पर क्लिक करेंगे, व्यू के बाद जो सेकंड ऑप्शन है हमारे पास, इस पर आपने क्लिक करना है और एडमिशन स्केड्यूल पे आपने क्लिक कर देना है। ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे आपको virtual university of Pakistan offers admissions twice in an academic year, मतलब एक साल में दो दफ़ा जो है एडमिशन्स ओपन होते हैं, एक दफ़ा फेब में होते हैं, फेब से मार्च तक, और दूसरा जो है ये अभी इसके बाद अगस्त और सितंबर में जो है एडमिशन्स ओपन होंगे। ठीक है, और एडमिशन स्केड्यूल क्या है, स्प्रिंग 2023 का एडमिशन ओपन कब हुए थे, 15 फेब से, और लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की वो 7 अप्रैल है। ठीक है, आज जो डेट है वो 27 है, तो सेवन टेन मैक्सिमम डेज रह गए हैं कि एडमिशन तब तक ओपन है। Last date for apply for course exemptions, ये कोर्स एग्जाम्पशन और आपकी जो क्लासेस जो हैं वो 17 अप्रैल से जो है वो स्टार्ट हो जाएंगी। और उसके बाद जो था हम ऑनलाइन अप्लाई किस तरह कर सकते हैं वो भी आपको बता देते हैं। यहाँ पे आपने how to apply online, apply online पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये एग्जिस्टिंग यूज़र्स के लिए है, जो जिन जो ऑलरेडी जिन्होंने एडमिशन लिया है वो दोबारा किसी और कोर्स में जो है एडमिशन लेना चाह रहे हैं या उस कोर्स को कंटिन्यू नहीं करना चाह रहे हैं, तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए है, न्यू कमर्स के लिए ये नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट आपने क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन है, अगर आप पाकिस्तानी हैं तो पाकिस्तानी पे क्लिक करें, अगर किसी फॉरेन कंट्री से हैं, बिलोंग करते हैं तो आप फॉरेन नेशनल पे आप जो है वो क्लिक करें। फुल नेम, यहाँ पे आपने अपना फुल नेम लिखना है, जो भी आपका नेम है। Your personal C N I C, आपका पर्सनल सी एन आई सी या बे फॉर्म है, बे फॉर्म पे आपका C N I C number होगा। सिटीज़नशिप, यहाँ पे आपने C N I C number लिखना है सिंपली। ठीक है, और ईमेल जो आप ईमेल जो है इसको हम साथ साथ कर भी लेते हैं।
सुहेल इलियास, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे अपना C N I C number देना है। हम यहाँ पे कोई भी जो है वो लिख लेते हैं अभी, ठीक है। और इसके बाद आपने ईमेल देना है। यहाँ पे कोई भी आपने मतलब जो आप ईमेल जहाँ पे आपका ऑफिशियल ईमेल है, जहाँ पे आप अपनी सारी इंफॉर्मेशंस जो हैं वो आप जो है गेन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपने अपना मोबाइल नंबर देना है, कोई भी जिस भी आप कंट्री से बिलोंग करते हैं आपने अपना मोबाइल नंबर देना है। और यहाँ पे आपने एक पासवर्ड जो है वो सेट करना है, आ, कोई भी पासवर्ड जो जिसको आपको रखने में, याद रखने में आसानी हो और आप उसको भूल ना ना सकें, ठीक है। तो यहाँ पे आपने वो पासवर्ड देना है और पासवर्ड को आपने रीटाइप करना है। उसके बाद आपने साइन अप पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे I think हमने कुछ चीज़ें छोड़ दी हैं। ये वैलिड जो है ईमेल वो मांग रहे हैं तो हम कोई भी वो दे देते हैं, ठीक है। होप सो के सही होगा। नो, ये सारी इंफॉर्मेशंस आपने जो है पुट कर लेनी है और इसके बाद आपने साइन अप पे क्लिक करना है। अगर आप यहाँ से क्रिएट एन ईमेल अकाउंट इस पर क्लिक करना चाहें तो आप इस पर भी कर सकते हैं। और how to apply programmes कौन कौन से हैं, एडमिशन एडमिशन स्केड्यूल क्या है इनका, वो भी आप यहाँ से सारे देख सकते हैं कि बी एस करवा रहे हैं इकोनॉमिक्स में, मैथ्स कम्युनिकेशन में। आप जिस भी फील्ड में जाना चाहते हैं आप यहाँ से वो सारी फील्ड दे सकते हैं कि कौन कौन सी फील्ड जो है वो करवा रहे हैं। और यहाँ से आप अपना फ़ीस स्ट्रक्चर भी देख सकते हैं कि फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है और लोकल स्टूडेंट्स के लिए क्या है, ओवरसीज़ के लिए क्या है, डिसेबल फ़ीस स्ट्रक्चर लोकल क्या है, स्केड्यूल ऑफ अदर चार्जेस इसमें कौन कौन से इंक्लूड होंगे। यहाँ पे आपको आप कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो जो लेना चाहते हैं वो आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। How to apply online, यहाँ पे आपको सारा प्रोसीजर आपको बताया जाएगा कि आपने किस तरह से ऑनलाइन जो है वो अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको वीडियोस भी मिल जाएंगी, यूट्यूब वीडियो आप इसको देख के कम्प्लीटली जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो अगर किसी भी किस्म की कोई जो है कहीं पे भी डिफ़िकल्टी पेश आए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और भी इसके अलावा जो भी आपके माइंड में क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.